वेल्डिंगे काम करते हैं? अच्छे कभी एसा नहीं लाए कि यहीं पर हमको वेल्डिंगे चाहे कुछी भी काम मिल लाए दस बीसे और जो भी कमाते होंगे यहीं पर मिले तो हम को गाह और आपना साहर छोड़के नहीं जाना पड़े वो तो देखिए अगर मिलेगा तो लोग माली जे इधर एक दिन मिले एक काम 15 दिन बैठेगा तो माली जे घर के कैसे खर चाहिए क्या मुझ से खराब निकलता है बोली नहीं है महराज सरकार क्यान देता तो है देखते हैं सब्सक्राइन सब्सक्राइब देख्षाव मैं सब्सक्राइब कर देख सकते हैं जहां पर देख सकते हैं पीछे सीवान लिखा हुआ है और आज आज को अच्छेरिव DID mm chair कि हमी लोग यहां पर क्यूंकर आप बिहार से लोग यहां पर जाते हैं अब देख सकते हैं बॉलार की तरह लग के जाते हैं च्रेशा-इंस सवाल है चाहिए के मामले में हो या फिर दवाई के मामले में हो या फिर पढ़ाई के मामले में हो सब को महानगरों का रूप करना पड़ता है चाहिए डिल्ली हो या पंजाब हो या महराख्त हो सब को बिहार से अलग जाना पड़ता है और कभी इसमें नेता हो गया या फिर करना चाहिए कि आखिर ऐसा क्यूं होता है और सबसे बड़ी बात आपको बता दें इससे सिर्फ लोग परवाहित नहीं होते हैं इसका दर्ध हमें भी जहलना पड़ता है क्योंकि मैं भी जो पढ़ाई करता हूं नोईडा से करता हूं डिल्ली से करता हूं और कभी अगर अच इसली सलेत शी लोगों से बात दिस्ट करते हैं कि बिहार हम 40 लोग सबाए सीटों को देता है चालिश संसहत में लोग सभा में मगर आपको बता दे देश की संसत में 40 संसत जाते हैं बिहार से और गुजिराट 26 देता है 6 seaweed संसतों देता है मगर गुजिराट को ट्रेन मिलता है और बिहार को एक पर आए क्पर से यह फिद्क ढ़नाई पड़ती है तो चलिए लोगों को कर रहे हैं और ही महानगर में रहते हैं और इन से कारण पूछेंगे कि आखिर पिहार छोड़ कर क्यूं जाना पड़ता है कि मजबूरी प्यालति क्यों नहीं भीachsen पर जो राहिनेता या नेता है ध्यान तुछ इस तरी की सवाय मिले तो लोगों को बाहर नहीं जाना पड़ेगा सबसे बहले आपका सवाद है क्या नाम है दिल्ली रधे अच्छा कभी आपको यह इसा नहीं लगा क्या करते हैं आप छोटा मुटक अपना बीजस है अच्छा यह नहीं लगा कि आप बिहार में जॉ अब पर आपने गाह में रहके अच्छी कमाई कर सकते हैं अगर जो बियार में रुजगार मिल जा है तो हमें दिल बनाराज आपना कहीं बटकने के चोटना पड़े हैं अच्छा यह देखिए एक जीले है जो सिवान जीला है हम सिवान जीले के रेलबे स्टेशन पर आप सम सब्सक्राइब कर दो नोबत ना आए बाहर जाने का और यह काफी सालों से होते हैं चला रहा है हां सरकार कोई फरक नहीं पड़ता है अगर रोजगार देदे यहीं पे तो कोई ना जाए बाहर क्या ना मैं आपका यह बाइबद कंशा उनिया क्या करें अच्या ना में कोई हैं कोई जोगाडी नहीं क्या करें हैं मजबूरी में जाना पड़ता है कि विज्ड़गारामी को बबिदमिदम्टमें हो जा बास रंगबाजी इनका है यहां पर एस्टेशन पर रंगबाजी है भाई अचा सरकार तक बात अगर कुछ पहुंचाना चाहिए लोगों तक मेसेज देना चाहिए तो क्या कुछ कही होगा मैं यही कहना चाहता हूँ कि इंडेर्शी यहां पर लगाओ ठीक है कि लोगों को रोजगार मिले हमाना में चंदनी आदो कहां रहला बागाज पुटा टोला कहां जाता रहा दिल्ली कहां करें काम करें काम करें अचा बिहार में काम ना मिला रोजगार नहीं के बिहार में जा यहां पर दिल्ली जात रहा है महानगरों का रूख कर रहा है कि यहां पर रोजगार तो है मगर कम पैसे मिलते हैं तो इसमें सरकार को ध्यान देना चाहिए क्योंकि यहां पर जब इंडर्ष्टी जाएगी तो लोगों को अच्छा रोजगार मिलेगा और लोगों को बाहर का रूख नहीं करना पड़ेगा क्या ना में अपका अंकुष कुमार कहां राते हैं यहीं भरावली जा रहे दिल्ली क्या करते हैं अच्छा कभी एसा नहीं ल बैठेगा तो माली जी घर के कैसे खार्चा चलेगा क्या कारण है कि 15 दिन बैठना पड़ता है या इंडर्ष्टी नहीं है इसी हो जासे ना इधर कार्ध्यान में लोगों का माली जी आखर में आज काम मिल गया कि 15 दिन बैठेंगे ना उसके बाद तले घर में आदमी कैसे समान कैसे आएगा आज काल देख रहें कि आप समान सब अरे चीज का समन बढ़ रहा है इसका जाना पड़ता है जिस उम्र में घर के हलाथ हो हलात मतलब घर में रहना चाहिए घर का सारी चीज़े देखनी चाहिए बाहर जाता है मजबूरी है इनकी क्योंकि भीहार में आए कुछ लोगों से और भी बात करने को सिद्धर मेरा नम तरकेशोर पास माने अचाहा रहते हैं अचाहा आपको यह नहीं लगा कि आप चाहे रोजगार की तलास में जा रहा है वो चाहे किसी भी कारण से जा रहा है यह नहीं लगा कि आप बिहार में वो चीजे उपलब सब्हूंद रहाती तो आपको माहन अगर डिली हो या फिर कहीं भी नई जाना पड़ता दख के जो भी अगर हमें यह सुपीदा यह मिल जाता हुआ तो हम क्यों जाते हैं अगर यह सोचे यहां पर कोई पॉब्लिक जाए ना कर देती है यह 15-20 साल जब से मेरी मतलब भोस समाला है तब से यही देख रहा हूं अब उसके लिए तो मैं कुछ कह नहीं सकता हूं सबका दिमाग एक जैसे नहीं होता है और यह सिर्फ आपकी प्रोलम नहीं है हमारी प्रोलम है क्योंकि हम भी अगर पढ़ाई करते हैं तो हमे सब्सक्राइब करने के लिए अच्छे राजय को सब्सक्राइब करने के लिए मेडिकल स्वास इन्वर्सिटी ये सारी चीजे बुन्वादी सुभीदाय होती है इस पर सरकार को ध्यान देना चाहिए यह साथ क्या नाम नियाजदीन है आपको ऐसा कभी नहीं लगा कि आप बिहार में रहा कर रोजगार मिले अच्छी नोकरी मिले तो आप यहीं पर करें और मतलब रोजगार कहां मिलता है जो है डिली बॉम्बे कहीं भी चलो वहां पर रोजगार मिल जाता है अब पमीनी भी अगर इतने लोग जाते हैं एक जीले से इतने लोग जाते हैं तो बिहार में लगवख 38 जीले हैं और 40 लोग सबसीटे हैं मतलब पूरे बिहार से कितने लोग पहले आइन करते हैं इस में नेताओं को ध्यान देना चोई क्या नाम का तो सब्सक्राइब लोगों कभी तो दोस्य जाती के नाम पर पार्टी के नाम पर करते हैं तो जाती पाती चलता है और किया खराब निकलता है बोली ना महाराज सरकार ख्यान देता तरह देखते हैं कर देख लिए जर्नल का छोरी है रिजवेशन का देख लीजिए एक सवाल है कि 26 लोग सवा सीटे गुजरात देता है और बिहार 40 लोग सवा सीटे देता है और फिर भी बिहार को एक पेसेंजर ट्रेन के लिए धक्के खाने पड़ते हैं तो बिहार में तोड़ा आकमी जदा हो गया है उदर में फसलेटिक कोई कुछ और है इदर में फसलेटिक कुछ और है यहां मिली जुली सरकार नहीं है नहीं बीजेपी का नहीं है ना जंगल राज में मिल गया है ना जंगल राज में नितिस पल्टू चाचा है नो पलट गया है वो कभी भी पल्टी मार सकता है उसी के लिए बिहार खतम हो रहा है करना पड़ता है यहां बहुत नितिस सरकार है नो बहुत बहुत नितिस सरकार है ना तो हम लोगा दिली नोकरी करना पड़ता है यहां हाँ बताओं पाल यहां करता है क्योंकि हमने कई बार बोला है यूंकि हम भी पढ़ाग करते हैं डिली सहीट से हैं और यह बात बताई है कि जूभी हारी सब्दा इस बाहर में आप देखके यहां तो गाली की तरह यूज पsky अ DOWN वहां तो बिहारी जहां जाता है वहां गाली लोग दे रहा है यहां कर ठीक नहीं है शरकार ठीक हाथा तो बिहार ने बहुत सारे महापूर्सों के पूर कि लेकर रहा है किताब देने के लिए ट्रेंट एक लड़का छपरा से आ रहा था उचको यह जी अर्पी वाला फकड़के अउससे दूरुपया ले ले लिया हाँ उसको उल्टा सीधा बोल रहा था हम लोग आये तो हम लोग आये तो दूसर रुपया घूस लेकर छोड़ दिया प्रदान मंत्री यह एक है यहां भी परदान मंत्री पूल बहुमत की सरकार बनना चाहिए पूल बहुमत का सरकार नहीं बनेगी तो यही सब होगा लोग मरेगा काटेगा जब से नितीज का लालू का बना है सरकार तो अब से देखिए कितना मडर हो रहा है कितना चिंताई हो रहा है कितना लूट पाज़ा है सीवाने में कितना लोगा मडर हो गया है का था कि यह तहना है तो इसमें कोई कड़े यह आप नियिक्वार्य ता करें श्वा विघारू हो गया है प्लयां करना पड़ता है वो चाहे अच्छी इन्वर्सिटी भी नहीं है जी बढ़ाई लेखाई बिहार का जो सबसे बढ़ा ड्रोब है कि कि यहां पर डिग्री तीन साल की होती है मिलती छटे साल में आप किसी इन्वर्सिटी को उठा के देख लो चाहे पटना उनिवर्सिटी नालंदा हो आज कल ना इन्वर्सिटी जो पूरे 200 में विख्यात थी जो जो बीत गई सो बात की सर्फ पुरानी चीज़ों पर कब तक गर्व करो गया गवर्मेंट आये कोई भी आये उसे मत देखे जैसा भी एक अंकल लेगा था बीजेपी की पूर्ण जो बहुमत की गवर्मेंट आने चाहे आने स्पुसिब तो नहीं है सब को पता है लगिन के आफ जाती और बात यही बात नहीं कि कुई औरू केश्चनल टोपिक सूंट आया ने एजुकेश्चनल टोपी कुझ जो Egypt व्च्छे खण़च जो रिजिज्श्सिटी एपली क Algoga की बच्चे बाग पक है यही 7 डटिली अगर मैं यह कह रहा था ने कि अगर पहुंचना चाहे तो ट्राइ तो करो चांद पे तो कदम रखी दोगे तो बस यह और बस अब लड़ाई अपनी खुदी लड़नी है और किसे मेरा नाम करन कुमार उपाधिया यह क्या कराने वाल निवासियों बाल बंगरा ग्राम आए यहां पर कुछ लेडिस भी है उनसे भी बात करने को सब्सक्राइब बच्चे को पढ़ाने के लिए ही मैं बाहर आ रहे हूं बढ़े लिए यहां कि अगर एजुकेशन रहने वाले बच्चे यहां बाहर क्यों अपने बच्चे को लेकर भागते पर हैं अगर इस पर सबसे पहले देखें कि हाई बच्चे हैं इनका एजुकेशन के लिए थरा कुछ करें तो सब कुछ ठीक है लेकिन लग नहीं रहा है कि अभी इसमेना गवर्मेंट का रोना रो रुपे साल के लगने वह बाहर जाके किसी गवर्मेंट कॉलिज से पढ़ ले तब उनकी देट दो लाक रुपे लगने वह बाहर जाके लेकिन कोई ऐसे न दो चार फ्येस होने चाहिए लो कि यह बोले कि भाई एक काम करो बिहार का भी अब तुम चल के आपको बीए के अगर डिगरी अगर टाइम पर मिल गई ना मैं नोगरी छोड़ दूगा चलिए हम लोग तो ऐसा ही चिलाते रहेंगे और हमारे चिलाने से हमको नहीं लगता कि फर्क आने वाला है जब तक आप लोग इस चीज को अपनी जीमेवारी और अपनी मतलब जो भ कुझझ फूण सकते हैं क्योंकि यहाँ पर देखिये आप बिहार के एग जीले से और एक सब्सक्राइब सब्सक्राइब सकते हैं क्योंकि मैं भी इस दर्स से गुजरता हूं तो इस वीडियो के यहीं अंद करेंगे बने रही है हमारे साथ सुक्रिया